BAMS क्यों बेटर है BPT से, ये हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। कुछ रियल फैक्ट्स बताऊंगा आपको, कुछ रियलिटी चेक आपको बताऊंगा, जिन लोगों ने BPT करा है उन लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा है और जिन लोगों ने BAMS करा है उन लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा है, दोनों की ही हम बात करेंगे इस वीडियो में, तो डिटेल में देखना। आपको मैं एक एक्सपेक्टेड सैलरी भी बताऊंगा BPT करने के बाद और BAMS करने के बाद, क्योंकि आप दोनों ही कोर्सेज में अपने चार से पाँच साल देते हैं तो आप लोग को कितना प्रॉफिट होता है और आप लोग को जब भी आप कैरियर डिसाइड करें तो आपको उसी फील्ड में जाना चाहिए जिसमें आने वाले टाइम में स्कोप है और जिसका अभी भी अभी क्रेज़ भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन वीडियो है, इसमें मैं किसी भी कैरियर का या किसी भी फील्ड का मजाक या फिर इसे इस तरीके से बनाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। So let's get started. तो आपको बताता हूँ, सबसे पहले मैं BPT की जो अभी एक जो एक्चुअली जो BPT का अभी जो स्कोप चल रहा है, because काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर अपना कंसर्न्स बताए हैं। जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग ऑनलाइन हैं उन्होंने अपने अपने कंसर्न्स बताए हैं। तो देखो, यहाँ पर कुछ लोग हैं, जैसे कि ये जो मैम है, स्नेहा मैम है, तो इन्होंने BPT करा था। तो ये जो है अपना कंसर्न बता रही है यहाँ पर कि I did my BPT from the IP university, और इन्होंने बताया कि this was my biggest mistake. इनके हिसाब से ये इनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जो है एक आप बोल सकते हैं मिस्टेक है, because इन्होंने यहाँ पर देखा है कि इनको जो हाई पेइंग जॉब जॉब जो है वो बिल्कुल नहीं मिलती, और जितनी इनको पढ़ाई करनी पड़ती है उसके हिसाब से जो इनको पैकेज मिलता है दैट इज़ नॉट इनफ. आपको एक मैं एक रेंज बताता हूँ कितना उनको सैलरी मिलता है। सर, उससे पहले मैं आपको बताता हूँ वो कहाँ कहाँ पर काम कर सकते हैं। तो clinical physiotherapist, sports physiotherapist, rehabilitation specialist, research and academia. मतलब इसका मतलब क्या है, आप खुद का क्लिनिक खोल सकते हैं physiotherapy करने के बाद। स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट मतलब जो स्पोर्ट्स अलग अलग स्पोर्ट्स होते हैं अपने इंडिया में, उसमें आप जा कर के फिजियोथेरेपिस्ट जैसे काम कर सकते हैं। और रिसर्च एंड एकेडमिया मतलब इसका मतलब क्या है कि आप किसी भी कॉलेज में प्रोफेसर बन सकते हैं। ये कुछ कुछ एरियाज है जहाँ पर आप काम कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे सैलरी के बारे में कि सैलरी कितना होता है और आपको कितना जो है बेसिकली सैलरी मिलता है। आपको एक बात और बता दूं कि आपको ये ध्यान रखना है कि आप जैसे ही मास्टर्स कोर्स करेंगे तो मास्टर्स का कोर्स करने के बाद आपकी सैलरी में काफ़ी अच्छा आपको इंक्रीज देखने मिलेगा। जैसे आप BPT करते हैं या BAMS करते हैं तो मास्टर्स का आप कोर्स अगर कर लेंगे, चार पाँच साल पढ़ने के बाद अगर आप मास्टर्स का कोर्स करने के लिए रेडी है तो आपको अच्छी खासी सैलरी मिल सकती है दोनों ही सेक्टर्स में। बट BPT में फिर भी आपको कम सैलरी मिलती है। अगर आपको बताऊं कि in in government hospital you will get a stipend around four K to ten K, मतलब चार से दस हज़ार रुपये, चार हज़ार और दस हज़ार रुपये पर मंथ। आप बताइए कि ये इसकी वैल्यू क्या है आज के टाइम में, चार हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये। तो ये आपको देखने मिल सकता है।
आपकी सैलरी जो है वो अगर आप जस्ट स्टार्टिंग अगर आप देखेंगे, जस्ट आपने अभी कंप्लीट कर रहा है BPT, तो पंद्रह हज़ार से लेकर के अठारह हज़ार तक की आपको सैलरी मिल सकती है। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो fifty thousand to seventy thousand तक की सैलरी जा सकती है अगर आपने physiotherapy का कोर्स करा है तो। तो ये डिपेंड करता है। अब अगर मैं बात करूँ कि जैसे कि काफ़ी सारे लोग का कन्फ्यूजन रहता है कि उन लोग को अगर क्लिनिक खोलना है, अगर आप क्लिनिक खोलना चाह रहे हैं then BPT course is good, but clinic खोल कर भी आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा क्लिनिक को सेटअप करने में। बट जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है आपका जो सैलरी है वो भी बढ़ेगा। अब अगर मैं आपको BAMS का स्कोप बताऊँ, BAMS में अभी क्या चल रहा है, BAMS में भी ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छा एक, एक तरीके से आप बोल सकते हैं, BAMS में भी अपने कुछ उसके डिसएडवांटेजेस है। BAMS में जो फ्रेशर होता है उसको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक की सैलरी मिल जाती है गवर्नमेंट सेक्टर में, और प्राइवेट में अगर आप देखें तो उसको कहीं पर वो जॉब कर रहे हैं प्राइवेट में तो उसको fifteen thousand to twenty thousand तक की सैलरी मिलती है। But this is still better than BPT. BPT में तो इतना भी नहीं मिलता। बट अगर हम बात करें तो BAMS is better because वहाँ पर इतनी सैलरी तो मिल रही है, और जैसे ही आपको एक्सपीरियंस बढ़ता है तो आपको सैलरी भी बढ़ने लग जाएगी, fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand आप बिल्कुल आपकी सैलरी बढ़ेगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। और जो गवर्नमेंट, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाती है, गवर्नमेंट जॉब्स की अगर मैं बात करूँ तो BAMS में जो गवर्नमेंट जॉब्स आती है that is much better than, that is much much more than the BPT. BPT में जितनी गवर्नमेंट जॉब्स आती है उसके कंपेरिजन में BAMS में बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब्स आती है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखना है कि गवर्नमेंट जॉब का जो स्कोप है वो BAMS में बहुत ज़्यादा है as compare to as compare to your BPT. यहाँ पर अगर आप सैलरी की बात करें तो यहाँ पर देखो जैसे कि आशीष कुमार सिंह है, इन्होंने भी BPT ये BAMS का कोर्स करा है, आयुर्वेदिक का कोर्स करा है। Average government of Uttar Pradesh medical officer salary is nine point three lakh per year for the employees less than one year experience. तो अगर आप देखेंगे तो नाइन पॉइंट थ्री लाख का पैकेज आपको लगता है गवर्नमेंट में, बट ये तो गवर्नमेंट की बात हुई। प्राइवेट में जो है, प्राइवेट में क्या होता है कि आप अगर शुरुआत में जाएंगे तो कंपैरिजन अगर आप करेंगे एम बी बी एस से BAMS का तो ऑब्वियसली आपको कम सैलरी मिलेगी, बट लोकेशन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। अगर आप मेट्रो सिटीज़ में जाते हैं या फिर आप कहीं बाहर जाते हैं, अब्रॉड जाते हैं, तो वहाँ पर आपको अच्छी खासी सैलरी देखने मिल सकती है। बट अगर आप एक एंट्री लेवल जॉब की बात करें तो twenty five thousand to thirty thousand तक की सैलरी आपको देखने मिलती है यहाँ पर। तो ये जो है आपको ध्यान में रखना है। तो इतना आपको मैंने बता दिया, दोनों का ही स्कोप मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। एक मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि दोनों ही कोर्सेज जो है एक प्रोफेशनल कोर्सेज है। तो मैं यहाँ पर ये नहीं बोलना चाहता कि किसी भी कोर्स में स्कोप नहीं है या फिर स्कोप कम है। बेसिकली मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको उस, उसके हिसाब से रिटर्न्स मिलना चाहिए मेरे हिसाब से। तो यही बात मेरे दिमाग में है। और अगर आप अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो और आपका इंटरेस्ट आपका पूरा एक तरीके से आयुर्वेदा में नहीं है या फिर आपका इंटरेस्ट physiotherapy में नहीं है, आप सिर्फ स्कोप देख के एडमिशन लेने का सोच रहे हैं, तो इट्स बेटर कि आप BAMS चूज़ करें, because BAMS में will give you much more salary than the BPT अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो।
बट अगर आपका इंटरेस्ट है physiotherapy में then you can go for BPT also, because आपका इंटरेस्ट है तो आप कहीं ना कहीं एक्सेल करेंगे। और अगर आपके पास फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है और आप अब्रॉड जा सकते हैं तो मैं कहूँगा BPT is better, because आप देखेंगे तो BPT का स्कोप अब्रॉड में ज़्यादा अच्छा है एज़ कंपेयर टू इंडिया। तो आप अगर अब्रॉड जा सकते हैं, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है, then you can go for BPT also. So आपको डिसाइड करना है आपकी कंडीशन कैसी है। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है then you can go for BPT. आपको क्लिनिक वगैरह सेटअप करना है तो आप इजीली अच्छे से कमाई कर सकते हैं, अच्छा पैसा बना सकते हैं। बट अगर आप वो नहीं कर सकते, आपको जॉब करनी है तो फिर आपको BAMS करना चाहिए, बिकॉज जो स्कोप है जॉब्स का वो अच्छा है BAMS में एज़ कंपेयर टू BPT. तो कंक्लूजन की बात यह है कि अगर आपको जॉब करना है तो आप BPT को अवॉइड कर सकते हैं, और अगर आपको बिजनेस करना है या फिर आपको क्लिनिक सेटअप करना है या फिर अब्रॉड जा करके प्रैक्टिस करना है तो आप बेसिकली BPT चूज़ कर सकते हैं। So this is the video. आपको मैंने यहाँ पर एक सैलरी का रेंज बताने की कोशिश करी और इंडिया में जो रियलिटीज़ है वो बताने की कोशिश करी है। आई होप सो कि आप इस वीडियो को पॉजिटिवली लेंगे। Thank you so much for watching the video.